उत्राखंड के रूड़की में एक चोकाने वाला मामला सामने आया जहाँ पर एक विक्षिप्ट महिला ने फुटपाथ पर ही बच्चे को जर्म दिया इसके बाद सूचना मिलते ही आनन फानन में एक सौट एम्बुलेंच से महिला को सिविल होस्पिटल में भेजा गया जहा महिला के हालत को देखते हुए अस्पताल परबंदक द्वारा व्याईपी ट्रिमेंट दिया गया अब महिला और उसकी बच्ची दोनों सुष्ट बताए जा रहे हैं वही आपको बताते कि विक्षिप्ट महिला पहले भी अपने दो बच्चों को जनम के बाद मार चुकी है महिला बैंगलोर की बताई जा रहे हैं अस्पताल परबंदक ने लोगों की बढ़ती बीड को देखते हुए लेबर रूम की सुरक्सा बढ़ा दिये क्राइम स्टोरी के लिए उतरा खने कर रूड की सेमिकी जैदी की रिपोर्ट हमारे पास ये केस सुबह मौर्णिंग में साड़े आठ बजे हमारे पास 108 एंबुलेंस के द्वारा आया है ये केस और ये पेशेंट जो डिलीवर्ड हुई थी रोड पर डिलीवर्ड हुई थी 108 वाले ने हमें यही सूचना दी कि इसके साथ कोई नहीं था ये फूट पात पर रहती है नगर निगम के पास और इसका कोई अपना नहीं है इसके पहले भी दो पर इतनी मुझे इसकी स्ट्री मालूम है कि पहले भी ये दो बच्चों को जनम दे चुकी है एक बच्चे को इसने किसी को बेच दिया, दूसरे को इसने नहर में बहा दिया था तब लोग इसको मदब पूरा स्टाप बहुत जादा केरिंग कर रहा है इसकी हमें स्पेशल चिमेस सरकार, मिश्चा, एक है मिश्य सरकार का विशी है है कि इसको किसी िजी की को थाईना पड़ती जाए मिस्टरा सर वो भी कुछ करें पर यही चाते हैं कि यह बच्ची हमारे पास ही सबके साथ रहे नन्नी परी। एक 108 वाले परसो सुबर 8 बजे एक मदर को लेकर आये उसकी डिलेवरी अर्ध विश्वत महिला थी वो उसकी डिलेवरी नहर पे कहीं हो गई थी। उसको हमने हमारे सिस्टरों ने, डॉक्टरों ने मैनेज किया, बच्ची स्वस्थ है, बच्ची का वजन धाई किलो है, मा भी ठीक है, उसको एडॉप्ट करने के लिए कई लोग आ रहे हैं और इसमें हमने पुलीस और प्रसासन से सहयोग मांगा है, सुचना दे दी है, पुल झाल